Hello dear friends, welcome back to this video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Rajasthan board class 11th English वार्षिक परीक्षा 2022 का पेपर, और ये पेपर सभी जिलों के लिए है, तो आपको इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और एक बात जो कि मैं इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल देना चाहता हूँ कि इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि अब की बार आपके वार्षिक परीक्षा 2022 का पेपर कैसे आएगा। तो आपका सबसे पहले आएगा सेक्शन है जो कि रीडिंग सेक्शन होगा। उसके अंदर आपका सबसे पहला क्वेश्चन होगा कि read the passage carefully and answer the following questions any eight. इसका मतलब ये है कि आपको इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और इसको पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं 8 क्वेश्चंस को करना है और सभी क्वेश्चंस एक एक मार्क्स के हैं। मतलब ये पैसेज कुल मिला के आपके 8 मार्क्स का है। और पैसेज को कैसे सॉल्व करते हैं इसके ऊपर हमने वीडियो बना रखी है और हमने Rajasthan board class 11th English की तैयारी के सभी सीरीज बना दिए हैं। Part first, part second, part third, part fourth अब तक अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप देख लीजिएगा। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन भी इसी तरीके से है कि read the passage carefully and answer the following questions any eight. मतलब इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और इस पैसेज को केयरफुली पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं 8 क्वेश्चंस को करना है। तो वही ये पार्ट फर्स्ट देख लेना, आपका काम हो जाएगा। इसके बाद सेक्शन बी है जो कि राइटिंग सेक्शन है, उसके अंदर तीसरा क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, मैं आपको सिर्फ हिंट देता हूँ जिसकी सहायता से आपको तैयार करना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, आ, इसके अंदर आपको एक इंसिडेंट तैयार करना है 100 से 120 वर्ष के अंदर कि आपका बड़ा भाई है वो बहुत ही बीमार है, आप उसको सोनी हॉस्पिटल में लेकर गए। तो इसके ऊपर आपको एक इंसिडेंट तैयार करना है 100 से 120 वर्ष का, और यहाँ पर आपको हिंट्स दे रखे हैं, इन हिंट्स के आपको सहायता लेनी है और आपको कम से कम 12 लाइन का इंसिडेंट तैयार करना है। और ये कितने मार्क्स का है, 8 मार्क्स का है। अगर आपको ये वाला नहीं आ रहा है तो अथवा में एक क्वेश्चन दे रखा है कि आपको 100 से 120 वर्ड्स में एक डिस्क्रिप्शन ऑफ एन इवेंट तैयार करना है and an important day in your life. इसका मतलब यह है कि आपने अपनी बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट की है, इसके ऊपर आपको 100 से 120 वर्ड्स के अंदर एक टास्क तैयार करना है। यहाँ पर आपको हिंट्स भी दे रखे हैं, इन हिंट्स के आपको सहायता लेके तैयार करना है जो कि 8 मार्क्स का है। अगर आप राइटिंग सेक्शन में कुछ भी याद नहीं करते हो तो इस मॉडल पेपर के अंदर जो जो क्वेश्चंस है उन क्वेश्चंस को तो आपको याद करना ही करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 है कि आपको आर्टिकल लिखना है इंपॉर्टेंस ऑफ योगा पर। अगर ये नहीं आता है तो अथवा में है कि आपको एक रिपोर्ट तैयार करनी है ए हाउस ऑन फायर के ऊपर जो कि 8 मार्क्स का है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, इसके अंदर क्या करना है, you are Mukesh Kumar reading in Kota, आप मुकेश कुमार हो और कोटा में पढ़ रहे हो। Your father has been transfer to Jaipur, आपके पिताजी का ट्रांसफर जयपुर हो गया है। Write an application to your principal requesting him to issue your transfer certificate, आपको अपने प्रिंसिपल को एक प्रार्थना पत्र लिखना है, इसमें रिक्वेस्ट करनी है ट्रांसफर सर्टिफिकेट के लिए। अथवा में क्या क्वेश्चन है कि आप रमेश और बीकानेर के अंदर रहते हो। आपके पिताजी है, उनका बिजनेस लॉस्ट हो गया है, तो एक प्रिंसिपल आपको एक एप्लीकेशन तैयार करनी है प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करते हुए कि वो आपकी स्कूल फीस माफ़ कर दे। इसके बाद आपका आएगा सेक्शन सी, जो कि ग्रामर सेक्शन होगा। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर छः है कि fill up the sentence with suitable determiners any five. मतलब आपको डिटरमिनर्स बनना है और डिटरमिनर्स बहुत सिंपल है, कोई ज़्यादा टफ काम नहीं है, आप आसानी से इनको कर सकते हैं। और डिटरमिनर्स बिल्कुल सिंपल है, ए एन दे, और मुख्य रूप से डिटरमिनर्स पांच प्रकार के होते हैं। इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आप वीडियो देख लेना। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि choose the correct form of verb. Correct form of verb के ऊपर भी हमने वीडियो बना रखी है, उसकी भी वीडियो आप देख सकते हैं। और इसके बाद आपके एक मॉडल का क्वेश्चन भी आएगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। और मॉडल के ऊपर भी हमने एक वीडियो बना रखी है। हमने पूरी ग्रामर की जो तैयारी है वो आपको सिर्फ एक वीडियो के अंदर करा रखी है और वो आपका पार्ट फर्स्ट है, आप उसको देख लेना। इसके बाद सेक्शन डी है जो कि टेक्सुअल क्वेश्चन है, उसके अंदर क्वेश्चन है कि read the passage and answer the questions given. वो का वही है कि पैसेज को पढ़ना है और क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। अथवा में भी वो का वही है कि पैसेज पढ़िए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। फिर नवा क्वेश्चन है कि answer the following questions any four. इसका मतलब ये है कि आपको यहाँ पर छः प्रश्न पूछ रखे हैं, इनमें से किन्हीं चार प्रश्नों को करना है। तो क्या करना होगा आपको, जो आपकी हॉर्नबिल बुक है उसके अंदर प्रोज सेक्शन है, उसके अंदर आपके छः क्वेश्चंस आएंगे, जिनमें से आपको किन्हीं चार क्वेश्चंस को करना होगा जो कि चार मार्क्स के रहेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि read the extract and answer the questions given below. इस एक्सट्रैक्ट को पढ़ना है और उसको पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। मतलब ये भी एक तरह का आपके पैसेज हो गया है, अथवा में भी है। फिर क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि answer this questions briefly any three. मतलब आपको पोइट्री सेक्शंस में चार क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं तीन क्वेश्चंस को करना है, तीनों क्वेश्चंस आपके तीन मार्क्स के हैं। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि answer the questions given below. मतलब आपकी जो सेकंड बुक है स्नैपशॉट, उसमें से आपको चार क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, उनमें से आपको किन्हीं तीन क्वेश्चंस को करना है और एवरी क्वेश्चन टू मार्क्स का है। फिर अगला क्वेश्चन है कि answer any one questions from the following. इन दोनों क्वेश्चंस में से आपको किन्हीं एक क्वेश्चंस को करना है। तो ये आपके इंग्लिश विषय का मॉडल पेपर है और इस तरह से अब की बार आपके वार्षिक परीक्षा 2022 का पेपर आने वाला है। इसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो भी बना रखी है, एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और हमने इंग्लिश की तैयारी के सभी सीरीज के पार्ट अपलोड कर दिए हैं, तो आप उन पार्ट्स को भी जरूर देखिएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही पास में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको आगे आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।